मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के भांजे के खिलाफ आयकर विभाग की बेनामी निषेध इकाई ने बड़ी कार्रवाई की है, जिसके चलते सीएम के भांजे रतुल पुरी के फर्मों की दो करोड़ के बेनामी शेयरों को जब्त कर लिया गया है। रतुल पुरी पर आरोप है कि उन्होंने राजीव सक्सेना की मदद से एफडीआई के रूप में भारत में पैसे लाए हैं। एक अधिकारी के अनुसार उक्त राशि ऑप्टिमा इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट लिमिटेड में एफडीआई निवेश के जरिए हासिल की गई है। एक अन्य कंपनी एचईपीएसएल के नाम पर पुरी ने सौर पैनल आयात करने के लिए अधिक चालान बनाए और इसके जरिए दो करोड़ की कमाई की है। ये उनकी एक शेल कंपनी है जिसका संचालन दुबई में राजीव सक्सेना के द्वारा किया जाता है। बता दें कि वो भी अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर घोटाले का आरोपी है और ईडी की हिरासत में है। भारतीय वायुसेना के लिए साल 2014 में 12 वीवीआईपी हेलीकॉप्टरों की खरीदी के लिए एंग्लो इतालवी कंपनी अगस्ता वेस्टलैंड के साथ 3600 करोड़ रुपए का करार किया गया था। आरोप है कि इस करार में 360 करोड़ रुपए का कमीशन दिया गया था। इस मामले में रतुल पुरी का नाम भी सामने आया था, लेकिन आरोपी से सरकारी गवाह बने राजीव सक्सेना ने पूछताछ में पुरी का नाम छिपा लिया था। गौरतलब है कि हाल ही में रतुल पुरी को प्रवर्तन निदेशालय की पूछताछ के लिए लाया गया था, लेकिन वो पूछताछ से बचने के लिए वहां से भाग गए थे। एजेंसी के एक अधिकारी के अनुसार शुक्रवार को अगस्ता वेस्टलैंड वीवीआईपी हेलीकॉप्टर सौदा मामले में पुरी से पूछताछ की जा रही थी। इसी बीच उन्होंने जांच अधिकारी से वॉशरूम जाने के लिए छुट्टी मांगी, लेकिन वो वहां से भाग गए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.